Hello everyone, welcome to Study Tube. आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 15 important MCQs of science, general science, और ये सारे ही MCQs पूछे जा चुके हैं आपके RRB ग्रुप डी 2018 के एग्जामिनेशन में। ग्रुप डी के परीक्षा में लगभग 3000 MCQs पूछे गए हैं सिर्फ सामान्य विज्ञान से। हर शिफ्ट में 25 सवाल पूछे जाते थे, तो इस प्रकार जितने भी शिफ्ट्स हुए उनमें टोटल मिलाकर के 3000 MCQs, उनमें से मैंने सिर्फ 15 को लिया है। और ये भी ये वो 15 सवाल है जो कि बहुत ही आसान सवाल है। अब मैंने यहाँ 15 सवाल लिया है, लेकिन इस तरह के बहुत सारे सवाल बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं। ये 15 सवाल देख करके आपको एक आइडिया लगेगा कि ऐसा नहीं था कि ग्रुप डी के एग्जामिनेशन में सिर्फ न्यूमेरिकल्स पूछे गए थे और क्वेश्चंस टफ पूछे गए थे, क्योंकि न्यूमेरिकल्स आने के कारण बहुत सारे लोगों को ये लगा कि इस बार का जो General Science का सवाल, General Science के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो टफ थे। बिल्कुल भी टफ नहीं थे। अगर आप न्यूमेरिकल्स को छोड़ दो तो सारे सवाल आसान थे। और जब आप इन सारे सवालों को देखोगे तब आप खुद बोलोगे यार ये तो कुछ ज़्यादा हो गया, मतलब कुछ ज़्यादा ही आसान हो गया। अगर आपके एग्ज़ाम का लेवल ये है तो न्यूमेरिकल पूछने का मतलब है कि आपके एग्ज़ाम के लेवल से थोड़ा ऊपर चला गया, यानी कि यहाँ पे चला आया। न्यूमेरिकल्स भी आसानी थे, फॉर्मूले पर आधारित थे, लेकिन ये जो सारे सवाल मैं आपको दिखाऊंगा ये आपके लेवल से नीचे हैं, बिलो द लेवल. और ज़्यादातर सवाल आपके लेवल या फिर उसके नीचे ही पूछे गए थे। 3-4 सवाल हर शिफ्ट में न्यूमेरिकल्स के पूछे जाते थे। बाकी आप सारे देखो तो आसानी सवाल थे और कुछ तो बहुत ही ज़्यादा आसान थे जो मैं आपको इस वीडियो में लेकर के आया हूँ। और सिर्फ यही 15 नहीं है, ऐसे ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। मैं आपको यहाँ पर ये दिखाऊंगा कि देखो किस तरह के सवाल पूछे गए थे आपके एग्जामिनेशंस में, और ज़्यादातर सवाल ऐसे ही पूछे गए थे। और किस तरह के न्यूमेरिकल्स पूछे गए थे, तो न्यूमेरिकल के लिए भी मैंने वीडियो को बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, आपको न्यूमेरिकल्स के बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे। सवालों के साथ मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको दूंगा जो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि उन एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन से भी सवाल पूछे जाते हैं। सबसे पहला सवाल और आसान सवाल, पृथ्वी के सतह पर गुरुत्वीय त्वरण जी का मान क्या है? यानी ये अगर हमारी पृथ्वी है तो इसके सरफेस पे, इसके सतह पे जी का मान क्या है? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। देखो जी, यहाँ स्मॉल जी की बात की जा रही है। ये जो जी है इसे बोलते हैं गुरुत्वीय त्वरण। गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है? देखो पृथ्वी हर वस्तु को अपनी केंद्र की ओर आकर्षित करती है एक बल से, जिसे हम लोग बोलते हैं गुरुत्वीय। तो जब किसी वस्तु पे बल लगता है तो उसमें त्वरण उत्पन्न हो जाता है। तो पृथ्वी द्वारा लगाए गए गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वस्तु में जो त्वरण उत्पन्न हो जाता है उसी को बोलते हैं गुरुत्वीय त्वरण, यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब ये त्वरण है तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है। और इस त्वरण का जो एसआई मात्रक होता है ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। इतनी बातें आपको समझ में आई। उसके बाद देखो अगर ये सरफेस है तो अगर हम सिर्फ सरफेस की बात करें, सिर्फ सतह की बात करें, पृथ्वी के सतह की बात करें, तो पृथ्वी के सतह पे जहाँ पर जी का मान मैक्सिमम होता है वो है पोल यानी कि ध्रुव, और जहाँ पर जी का मान कम होता है वो है इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा। तो ये तो बात हो गया सरफेस पे, यानी पोल पे मान 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से अधिक होती है, थोड़ी सी अधिक होती है, और इक्वेटर पे इससे थोड़ी सी कम होती है। अब हम बात करते हैं सरफेस को छोड़ करके, तो अगर ये सरफेस है और यहाँ पर जी का मान 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, तो इस सरफेस से हम चाहे ऊपर चले जाएं, पृथ्वी के सतह से ऊपर चले जाएं या फिर पृथ्वी के सतह के नीचे चले जाएं यानी पृथ्वी के अंदर गहराई में, दोनों ही सूरतों में जी का मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से कम होने वाली है। यानी कि आपको ध्यान में ये रखना है, चाहे हम सतह से ऊपर जाएं नीचे आए, जी के मान में कमी आती है, बढ़ती नहीं है, दोनों सूरतों में कमी आती है। जब हम पृथ्वी के केंद्र पर पहुंच जाएंगे तब जी का मान जीरो हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या ध्यान में रखना है कि ये जो स्मॉल जी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, गुरुत्वीय त्वरण है, इसका जो मान होता है ये किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, इंपॉर्टेंट है। जी का मान डिपेंड करता है मास पे, जी का मान डिपेंड करता है रेडियस पे, जी का मान डिपेंड करता है डेंसिटी पे। लेकिन ये मास, रेडियस, डेंसिटी किसका? प्लेनेट का। ध्यान में रखिएगा, प्लेनेट का, ना कि वस्तु का। ये जी का मान किस पर निर्भर करेगा? पृथ्वी के घनत्व पर, पृथ्वी के द्रव्यमान पर, पृथ्वी के आकार पर। ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर ये अर्थ है और ये है चंद्रमा, तो अगर हम अर्थ से मून पर चले जाएं तो अर्थ पे अगर गुरुत्वीय त्वरण जी था तो मून पर जाने के बाद ये जी बाई सिक्स हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, प्रकाश की गति डैश है। प्रकाश की गति three into ten to the power eight metre per second, तो सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। दस पे पावर आठ है, माइनस आठ मत कीजिएगा। अब प्रकाश के बारे में समझो। प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। अब जो भी विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं उनका खासियत एक ये होता है, इनको चलने के लिए माध्यम नहीं चाहिए। तो प्रकाश को भी चलने के लिए माध्यम नहीं चाहिए। प्रकाश माध्यम रहे ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रकाश बिना माध्यम के भी चल सकता है। और प्रकाश की गति चाहे आपसे निर्वात में पूछे चाहे हवा में पूछे, वैल्यू आपका यही होगा। हालांकि निर्वात से स्पीड थोड़ी कम होती है एयर में, लेकिन आपको दोनों ही केसेस में three into ten to the power eight metre per second ही याद में रखना है। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग मैंने आपको बताया। प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग भी है। जो प्रकाश तरंग है वो ध्रुवण की घटना को दिखाती है, इसीलिए वो एक ट्रांसवर्स वेव है, यानी कि अनुप्रस्थ तरंग है। वहीं अगर हम बात करें साउंड वेव की, ध्वनि तरंग की, तो ध्वनि तरंग ना तो ये विद्युत चुंबकीय तरंग है और ना ही अनुप्रस्थ तरंग है। साउंड वेव, ध्वनि तरंग, ये यांत्रिक तरंग है और जो भी यांत्रिक तरंगें होती हैं उसको चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, यानी कि निर्वात में ध्वनि तरंगें नहीं चलती। और ये अनुदैर्ध्य तरंग होती है, प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग और ये अनुदैर्ध्य तरंग, और ध्वनि की गति प्रकाश की गति से बहुत ही कम होती है। अगला फिर से सवाल देखो कितना आसान पूछा गया था। 160 डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक स्थिति क्या है? देखते ही आप टिक मार दोगे। बचपन से ही आप जल के क्वथनांक के बारे में पढ़ते आ रहे हो कि जल 100 डिग्री सेल्सियस पर द्रव से गैस में परिवर्तित हो जाता है। 100 डिग्री सेल्सियस पर ही द्रव ये भाप में बदलना स्टार्ट हो गया, गैस में बदलना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर तो 160 डिग्री सेल्सियस है, तो हम आसानी से गैस में टिक कर देंगे। उसके बाद जल के बारे में पूछा जाता है कि जल का जो घनत्व है वो कितना होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है वन ग्राम पर सीसी, ठीक है, वन ग्राम पर सेंट क्यूबिक सेंटीमीटर, या फिर आप इसको केजी में याद रखो एक हज़ार केजी पर मीटर क्यूब, हज़ार किलोग्राम प्रति घन मीटर। और ये चार डिग्री सेल्सियस पर है। जल के पास बहुत ही एक खास तरह का प्रॉपर्टी है। जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम होता है। अब अब टेम्परेचर आप चार डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा कर दो या फिर कम कर दो, जल का घनत्व इससे कम होने वाला है, वन ग्राम पर सीसी से कम होने वाला है। अगला सवाल है एक किलोवाट आवर बराबर क्या? तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर यह ध्यान में रखना है कि जो किलोवाट आवर है ये ऊर्जा की मात्रा है, ना कि शक्ति की मात्रा है। ये यूनिट है एनर्जी की, ना कि पावर की। और किलोवाट आवर को ही हम लोग यूनिट बोलते हैं। आप लोग बोलते होंगे ना, घरों में बिजली बिल आती है यूनिट के हिसाब से, आठ रुपये प्रति यूनिट, दस रुपये प्रति यूनिट, इस प्रकार से। तो वो जो यूनिट होता है एक्चुअल में वो किलोवाट आवर होता है। और एक किलोवाट आवर का वैल्यू जूल में आपको ध्यान में रखना है three into ten to the power six joule, या फिर एक किलोवाट आवर बराबर एक यूनिट। अगला सवाल देखो, एक उत्तल लेंस की फोकल लंबाई डैश होती है। देख लो, चाहे उत्तल लेंस हो चाहे उत्तल दर्पण हो, दोनों के लिए मैं बता रहा हूं, चाहे उत्तल लेंस हो चाहे उत्तल दर्पण हो, फोकल लंबाई यानी कि फोकल डिस्टेंस ये धनात्मक होती है। चाहे उत्तल लेंस हो चाहे उत्तल दर्पण हो, फोकल डिस्टेंस पॉजिटिव होने वाली है। अब चाहे अवतल लेंस हो चाहे अवतल दर्पण हो, फोकल डिस्टेंस निगेटिव होने वाली है। अगर लेंस की फोकल डिस्टेंस पॉजिटिव है यानी कि पावर भी पॉजिटिव, शक्ति भी पॉजिटिव। अगर निगेटिव है तो शक्ति भी निगेटिव, ऋणात्मक। लेंस के शक्ति को हम लोग डायोप्टर में मापते हैं। पृथ्वी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करती है, यह डैश के कारण होता है। तो ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, पृथ्वी हर वस्तु को अपनी केंद्र की ओर खींचती है।
और ये बल होता है गुरुत्वाकर्षण बल। तो गुरुत्वाकर्षण बल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है ये हर दो द्रव्यमानों के बीच में लगता है। कोई भी दो वस्तु है जिसके पास कुछ मास है, कुछ द्रव्यमान है, वो दोनों ही वस्तु एक दूसरे को अपनी ओर खींचते हैं और जिस बल के साथ खींचते हैं वो है गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल का फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना चाहिए, capital G M one M two बटे में R square. M one M two जो मैंने आपको बताया, दो वस्तु जिसके पास कुछ द्रव्यमान हो, तो ये भी वस्तु एक का द्रव्यमान दूसरे वस्तु का द्रव्यमान। दो वस्तु जितना नज़दीक होगा गुरुत्वाकर्षण बल उतना ही अधिक होगा। दो वस्तु का द्रव्यमान जितना ज़्यादा होगा गुरुत्वाकर्षण बल उतना ही ज़्यादा होगा। गुरुत्वाकर्षण बल ये कैपिटल जी पर भी डिपेंड करता है, लेकिन इससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। कारण ये है क्योंकि इस जी का मान में परिवर्तन कभी नहीं होता है। पूरे यूनिवर्स के लिए ये जो कैपिटल जी है ये कांस्टेंट है और इसका वैल्यू आपको ध्यान में रखना है। इस जी का वैल्यू आपको यूनिट के साथ ध्यान में रखना है, six into six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। ये जी का वैल्यू है जो आपको ध्यान में रखना है। और मैंने आपको बताया इस जी का मान पूरे यूनिवर्स के लिए कांस्टेंट है, इसीलिए हम इसे बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। चाहे आप पृथ्वी पर हो चाहे चंद्रमा पर हो, पूरे यूनिवर्स में कहीं पर भी घूम जाओ, इस जी का वैल्यू सेम ही रहने वाला है। और इस जी का मान जो मैंने अभी आपको बताया six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर, ये जो पूरा वैल्यू है इसको निकाला था एक वैज्ञानिक हेनरी कैवेंडिश ने। अगला सवाल देखिए, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? अब कार्बन डाइऑक्साइड तो गैस होता है, ये ठोस कैसे हो गया? देखो, जब गैस को लो टेम्परेचर पर ले जा करके उस पर हाई प्रेशर अप्लाई किया जाता है, यानी कम तापमान पर ले जा करके अधिक दबाव डाला जाता है, तब गैस के मॉलिक्यूल्स जो बहुत दूर दूर होते हैं वो बहुत ही पास पास चले आते हैं, इतने पास जितने कि एक ठोस में होते हैं मॉलिक्यूल्स अणु, तब जाकर के गैस सॉलिड में कन्वर्ट हो जाती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ कुछ यही किया जाता है जिससे वो ठोस हो जाता है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग सूखा बर्फ कहते हैं, ड्राई आइस कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये जल में घुलनशील होती है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ये एक ग्रीन हाउस गैस है। अगला सवाल देखिए, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। आवेश यानी कि चार्ज, चार्ज का एसआई यूनिट, आवेश का एसआई मात्रक कूलम होता है। और एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. देख रहे हो ना आप, कितना आसान सवाल पूछा गया है। ठीक है, तो इस सवाल का जवाब हमारा ए हो जाएगा। अब जितना चार्ज इलेक्ट्रॉन पर होता है उतना ही चार्ज प्रोटॉन पे होता है। प्रोटॉन पर भी यही चार्ज होता है, लेकिन नेचर अलग होता है। और यहाँ 10 पे पावर माइनस उन्नीस है, उन्नीस मत करना।
इलेक्ट्रॉन की खोज की जे जे थॉम्सन ने, वहीं प्रोटॉन की खोज की गोल्डस्टीन ने और न्यूट्रॉन की खोज की जेम्स चैडविक ने। देखो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है, प्रोटॉन पे भी चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रॉन चार्जलेस होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये न्यूक्लियस के अंदर होता है और इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर होता है। अगला सवाल देखो कितना आसान है, पृथ्वी का द्रव्यमान पूछ दिया। पृथ्वी का द्रव्यमान ये होता है six into ten to the power twenty four K G. इतना ही नहीं, पृथ्वी की त्रिज्या भी आपको ध्यान में रखनी है। ये पृथ्वी की त्रिज्या होती है चौंसठ सौ किलोमीटर, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर। अगला सवाल देखिए, मंदता का अर्थ है कि कोई वस्तु डैश से चल रही है। मंदता का मतलब ऋणात्मक त्वरण, ठीक है, मंदता का मतलब होता है ऋणात्मक त्वरण, और ऋणात्मक त्वरण का मतलब कि स्पीड घट रही है, तो घटती हुई चाल आप यहाँ पर टिक करोगे। मंदता का मतलब निगेटिव एक्सेलरेशन। जो त्वरण का फॉर्मूला होता है ये होता है a is equal to v minus U बटे में टी। V हो गया अंतिम वेग, u हो गया प्रारंभिक वेग और t हो गया समय। तो देखो ये a का मान जीरो से छोटा कब आएगा? समय तो कभी ऋणात्मक होता नहीं है, आप ऐसा तो नहीं बोलते हो माइनस दो सेकेंड माइनस तीन सेकेंड, ये तो हमेशा धनात्मक होने वाला है। अब इस दोनों पर डिपेंड करेगा कि ये जो पूरा मान है ए का, ये ऋणात्मक आने वाला है या फिर धनात्मक आने वाला है। अगर यहाँ पर u बड़ा हो जाए, प्रारंभिक वेग बड़ा हो जाए, अंतिम वेग छोटा हो जाए, तब ये a ऋणात्मक आ जाएगा। तो अंतिम वेग कम होने का मतलब यही हुआ ना कि समय के साथ स्पीड घट रही है, इसीलिए यहाँ पर घटती हुई चाल। अगला सवाल है, आधुनिक आवर्त सारणी का पहला तत्व निम्नलिखित में से कौन सा है? सबसे पहली बात तो आप ये ध्यान रखो कि जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसको दिया था मोजले और नील्स बोर ने। कई सारे वैज्ञानिक का योगदान है, लेकिन आपके एग्जाम में दो ही नाम आते हैं, एक मोजले दूसरा नील्स बोर। दोनों आ जाए तो मोजले को टिक करना, अदरवाइज इन दोनों में से जो नजर आ जाए उसको टिक कर देना। हमारे आधुनिक आवर्त सारणी में टोटल 18 समूह हैं और 7 आवर्त हैं, 18 ग्रुप्स हैं और 7 पीरियड्स हैं। हमारा जो आधुनिक आवर्त सारणी है ये हमारे परमाणु क्रमांक पर आधारित है, एटॉमिक नंबर पे बेस्ड है। और आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को रखा गया है उसके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के आधार पर। और हमारे आधुनिक आवर्त सारणी का पहला तत्व है हाइड्रोजन और दूसरा तत्व है हीलियम। और जो पहला आवर्त है, 7 आवर्त में से जो पहला आवर्त है उसमें दो ही तत्व हैं, एक है हाइड्रोजन और एक है हीलियम, और ये दोनों के दोनों अधातु हैं, जिसमें हीलियम ये एक अक्रिय तत्व है।
और ये गैस है, और ये गैस है, हाइड्रोजन भी गैस है। तो हीलियम ये अक्रिय गैस है, इनर्ट गैस है, और एकमात्र ऐसा इनर्ट गैस है जिसके बाह्यतम कक्षा में सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन है। बाकी जितने भी अक्रिय गैस होते हैं जैसे कि जेनॉन हो गया, रेडॉन हो गया, नियॉन हो गया, इन सभी में क्या है, बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है। इन सब के बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन एक हीलियम ही है इनर्ट गैस जिसके आउटर मोस्ट सेल में दो ही इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो हमारे आधुनिक आवर्त सारणी का पहला तत्व हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के पास एक प्रोटॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, लेकिन कोई भी न्यूट्रॉन नहीं है, जीरो न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन की संख्या हाइड्रोजन में शून्य। हमारे आधुनिक आवर्त सारणी का पहला तत्व हाइड्रोजन, दूसरा हीलियम और तीसरा है लिथियम। तो ये भी अधातु, ये भी अधातु और ये है धातु। तो हमारे आधुनिक आवर्त सारणी का जो पहला धातु तत्व है वो है लिथियम। लिथियम ये सबसे हल्की धातु भी है, लेकिन अगर पूरे आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व पूछे तो आंसर आप हाइड्रोजन को टिक करोगे। तो पहला तत्व यहाँ पर हाइड्रोजन, सी हमारा राइट आंसर। अगला सवाल देखो, पौधों में गैसों का आदान प्रदान डैश के माध्यम से होता है। पांचवी छठी क्लास से आप पढ़ते आ रहे हो, स्टोमेटा के थ्रू, रंध्रों के थ्रू। तो गैसों का आदान प्रदान साथ में वाष्पोत्सर्जन, ये रंध्रों के माध्यम से होता है। अब देखो, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, पैरेन्काइमा, ये सारे के सारे साधारण अस्थायी ऊतक है पादप के अंदर। प्लांट के अंदर ये सिंपल परमानेंट टिश्यूज हैं। इन तीनों का नाम आपको ध्यान में रखना है। देखो, पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा के अंदर जो सेल्स होते हैं, जो कोशिकाएं होती है, वो जीवित होती है, लिविंग होती है। वहीं स्क्लेरेनकाइमा के पास जो सेल्स होती है वो डेड होती है, यानी कि मरी हुई होती है। उसके बाद कॉलेनकाइमा के कारण पौधों में लचीलापन आता है, लचीलापन आता है। प्लांट के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कराता है कॉलेनकाइमा। वहीं स्क्लेरेनकाइमा, इसके कारण प्लांट स्ट्रांग और स्टिफ होते हैं, यानी कि मजबूत होते हैं स्क्लेरेनकाइमा के कारण। तो इस पर आधारित भी कई सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला सवाल है, द्रव्यमान बट्टे आयतन बराबर क्या होता है। अब इससे ज़्यादा आसान आपसे क्या पूछा जाएगा। तो द्रव्यमान बट्टे आयतन बराबर घनत्व होता है, तो ये हो जाएगा घनत्व। घनत्व का एसआई मात्रक होता है KG per metre cube, KG per metre cube SI मात्रक। दबाव यानी कि प्रेशर का एसआई मात्रक पास्कल होता है। क्षेत्रफल का एसआई मात्रक मीटर स्क्वायर होता है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है और सीजीएस डाइन होता है। अगला सवाल, 273 केल्विन का मान क्या है। देखो केल्विन क्या होता है, केल्विन ये एसआई मात्रक है तापमान का, इंपॉर्टेंट है ध्यान में रखना। टेम्परेचर का एसआई मात्रक, एसआई यूनिट होता है केल्विन। आपने सुना होगा परम शून्य तापमान, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। तो परम शून्य तापमान का मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस नहीं होता है, परम शून्य तापमान का मतलब होता है जीरो केल्विन।
ज़ीरो केल्विन। और ज़ीरो केल्विन का मतलब होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। हमसे यहाँ ये पूछा है कि दो सौ तिहत्तर केल्विन का मान क्या होता है, ये हो जाएगा ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। हम ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर केल्विन में कितना होता है? केल्विन में होता है 310 केल्विन। डिग्री सेल्सियस में 37 डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला सवाल देखिए, एक वस्तु की गतिज ऊर्जा किसके साथ वृद्धि होती है? देखो, वस्तु की गतिज ऊर्जा बराबर होती है हाफ एम वी स्क्वायर, जहां एम द्रव्यमान होता है और वी चाल होता है। तो अगर हम किसी वस्तु के द्रव्यमान को बढ़ा दें तो भी गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी, अगर हम चाल को बढ़ा दें तो भी गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। अब यहाँ देखो, द्रव्यमान भी है और गति भी है, लेकिन आंसर तो कोई एक ही ठीक होगा। तो सवाल एक्चुअली मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि अगर कोई वस्तु है, उसी वस्तु का अगर हम गतिज ऊर्जा बढ़ाना चाहें, यानी वस्तु को चेंज नहीं किया गया, उसके द्रव्यमान को नहीं बदला गया है, जैसे कि मान लो एक गेंद है, उस गेंद के पास पहले गति कुछ और थी और बाद में मैंने गति कुछ और दे दी, तब उसके गतिज ऊर्जा में परिवर्तन हो जाएगा उसके गति के कारण, क्योंकि गेंद तो वही है, द्रव्यमान तो वही है। तो यहाँ देखो, गतिज ऊर्जा के साथ और चाल के साथ सीधा संबंध है, तो अगर हम गति बढ़ा दें तो गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। गतिज ऊर्जा ये वो ऊर्जा है जो किसी वस्तु के पास गति के कारण होती है, और ऊर्जा के एसआई मात्रक जूल। अब एक आखिरी सवाल, वायु में जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर ध्वनि की गति होगी, इसका जवाब आप लोग देंगे, ये सवाल आपके लिए है, तो जल्दी से आप लोग कमेंट करके इसका आंसर दे दो कि क्या होगा। Thank you so much.